आप लोग सब जानते हैं कि मैं आप लोगों के लिए न्यू लेटिस्ट वीडियो के प्लान्स और लेटिस्ट अपडेट्स लाती रहती हूँ अपने चैनल पे तो उसी तरीके से आज भी मैं आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ी अपडेट लेकर आई हूँ उसी अपने लिए प्रशेस तो उसके लिए आपको य वीडियो पूरा देखना पड़ेगा जिससे आपको पूरा प्रोसीजर समझ में आए याप इस वीडियो को प्ली एक जल्दी से लाइक कर दीजिए लाइक कर दीजिए लाइक करने को अगर अगर आप हमाही चैनल पे फर्स आप के बारे में कि इसमें आप किस तरीके से सिंपली रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और आगे आप इस पर वर्किंग स्टार्ट कर सकते हैं तो सबसे पहले आपको रॉयल क्यू अप्लिकेशन को डाउनलोड करना है अपने फोन में हमने अल्रडी इस आपको डाउनलोड किया और बताना चाहूंगी कि अगर आप रॉयल क्यू प्लैन के साथ जोड़ने वाले हैं तो बहुत ही जैनून और रियल प्लैन है यह वो कैसे उसका मैं आपको एक्जाम्पल दे के समझाती हूं सपोस कीजे आप किसी भी कंपनी में इन्वेस्टमेंट करती हैं तो उस कंपनी मे आपको पूरा पैसा अपने ही एकाउंट में रखना है और रॉबोट ट्रेडिंग करेगा आपके पैसो से और जो भी प्रॉफिट होगा वह आपको मिलने वाला है यहां से पूरा तो इसलिए प्लैन एकदम सिक्यूर है क्योंकि इसमें आपको किसी को पैसा देने की ज़ु और रॉबोट आपको ट्रेडिंग करके जो भी इंकम से प्रॉफिट मिलेगा वह आपको पूरा प्रॉफिट देगा तो फिंस अब मैं आपको बताने वाली हूँ कि आपको रॉयल क्यों में रजिस्ट्रीशन किस तरीके से करना है और आपको अपना API लिंक बांड के से करन रॉयल के अप्लिकेशन आप जैसे अपने फोन में खोलेंगे तो यहां पर आपको लॉगिन का ओप्षिन दिखेगा पसे पहले आपको नीचे रजिस्टर नाव पर क्लिक करना है रजिस्टर नाव पर आप जैसे क्लिक करेंगे कुछ इस तरह का इंटरफीस आपके सामने अपना email ID एंटर करना है दैन 6 से 12 डिजिट का आपको login पासवर्ट सेट करना है जो भी आपको याद रहे फिर re-enter login पासवर्ट आपको अगीन यहां पर एंटर करना है उसके बाद आपको verification code यहाँ पर mention करना है आपने जो भी अपना email ID यहाँ पर mention किया है उस mail ID पर आपका verification code जाएगा code आपको यहाँ पर mention करना है then invitation code में आपको डालना है HBUMJ अगर आप हमाई साथ में जॉइन करती है Royal QCO friends तो मैं आपको बता दू आपको हमाई तरफ से बहुत अच्छे support मिलने वाला है और आपको हमाई तरफ से हर तरह की training भी provide की जाएगी तो अब आपको I have carefully read the service agreement and user privacy policy पर क्लिक करके register नाओ पर क्लिक करना है तो जैसे आप registration यहाँ पर complete कर लेंगे तो कुछ इस तरह का interface आपके सामने आएगा यह खुल चुकी है Royal Q की application अब यहाँ पर आप देख सकते हैं friends काफी सारे आपको options मिल जाएंगे यहाँ पर आप API binding का option देख सकते हैं API binding में जब जैसे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ देख सकते हैं Binance Unbound and हो भी Unbound दोनों ही हमारे Unbound है तो अब मैं आपको Bound करके बताऊंगे कि Bound करने का सही तरीका क्या है अगर आप सही से API binding कर देते हैं Binance से तो यहाँ से आपकी trading स्टार्ट हो जाएगी और आपको आपका profit income आना स्टार्ट हो जाएगा तो सबसे पहले आपको अपने Binance के account पर जाना है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हम अपने Binance के account में आ चुके हैं अब यहाँ पर आपको more का option दिखेगा यहाँ पर आप देख सकते हैं उपर more का option है deposit, referral, more तो more पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे नीचे नीचे आपको API Management का option दिखेगा API Management पर जैसे आप क्लिक करेंगे कुछ इस तरह का interface आपके सामने आएगा यहाँ से आपको अपना create करना है API address तो यहाँ पर आप mention करेंगे Royal Q लिखकर और create API करेंगे हमारा already create हो चुका है API तो यहाँ से हम direct copy कर लेंगे API को create करके और friends यहाँ पर आपसे verification code भी मांग सकता है तो वो अगर आपसे मांगे तो आप यहाँ पर अपना verification code देते ना email address पर आएगा जिसे email address से आपनी यहाँ पर account अपना login किया हुआ है तो again आप Royal Q के application पर आएगे unbound पर click करेंगे यहाँ पर API pin को paste करेंगे अब यहाँ पर आपसे secret key भी मांग रहा है तो वो भी आपको यहाँ पर paste करनी है secret key के लिए हम again binance पर जाएंगे again security key copy paste करना है तो यहाँ पर हम security key paste कर देते हैं अब यहाँ पर आपसे verification code पूछेगा और send पर आप जैसी क्लिक करेंगे तो आपकी email पर verification code आ जाएगा तो यहाँ पर आप verification code paste करेंगे then I have read the risk notice carefully पर click करेंगे check box पर और bind पर क्लिक कर देंगे और bind पर आप जैसी क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यानि बाउंड हमारा बाउंड हो चुका है API binding हो चुकी है यहाँ तो अब यहाँ पर आप बैक आके वापस mine के option पर क्लिक करेंगे यहां asset का option देख सकते हैं asset पर आप जैसी क्लिक करेंगे deposit के option पर आप क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको एक address दिखेगा इस address पर आपको amount send करना है और यहाँ से आपकी ID एक्टिवेट होगी तो friends यह था इसमें पूरा procedure, registration का, API bound करने का और आपको activation कैसे करना है अपना account तो आगे और आने वाली अपडेट्स के लिए आप हमारी चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लिजी and don't forget to enable bell icon तो मिलते हैं मैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबाई, टेक केर